जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका। दोस्तों, आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के अंतर्गत 4 जनवरी 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को पढ़ेंगे। दोस्तों, करंट अफेयर्स से संबंधित पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस करंट अफेयर्स के सेशन को। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, पहला प्रश्न है, केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने किस शहर में भारतीय पुस्तकालय कांग्रेस का उद्घाटन किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा कन्नूर। जी हाँ दोस्तों, कन्नूर में पिनाराई विजयन ने भारतीय पुस्तकालय कांग्रेस का उद्घाटन किया है। आइए बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, चुनाव आयोग ने किस राज्य में 90% से अधिक मतदान कराने के लिए मिशन नौ सौ उनतीस लॉन्च किया है? तो दोस्तों, त्रिपुरा में चुनाव को 90% के आंकड़े को पार करने के लिए चुनाव आयोग ने मिशन नौ सौ उनतीस लॉन्च किया है। याद रखेंगे, त्रिपुरा में 60 विधानसभा सीट होती है। और आप कमेंट करके बताएंगे कि वर्तमान समय में चुनाव आयोग के मतलब मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। आइए बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न है, क्रोएशिया यूरोजोन में शामिल होने वाला कैवा देश बना? दोस्तों, कल के वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि क्रोएशिया ने 1 जनवरी से ऑफिशियल करेंसी के रूप में यूरो को अपना लिया है। तो इस तरह से क्रोएशिया यूरो को अपनाने वाला 20वां देश बना है। आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्रोएशिया यूरो को अपनाने वाला 20वां देश बना है। आइए दोस्तों, बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न है, 1 जनवरी 2023 को डीआरडीओ ने अपना स्थापना दिवस मनाया है। यह स्थापना दिवस का जो क्रम था वो 65वां था, याद रखेंगे। अभी हमें कमेंट करके बताएंगे वर्तमान समय में डीआरडीओ के हेड कौन है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सीआरपीएफ ने कहाँ छात्रों के लिए जश्न ए चिल्लई नामक कला को मनाया है? जश्न ए चिल्लई। तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा श्रीनगर। जी हाँ, सीआरपीएफ ने श्रीनगर में छात्रों के लिए जश्न ए चिल्लई कला को मनाया है। आप कमेंट करके बताएंगे वर्तमान समय में सीआरपीएफ के हेड कौन है। तब तक आइए दोस्तों, बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न है, कोनेरू हम्पी ने विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? तो अभी हाल ही में कोनेरू हम्पी ने रजत पदक जीता है विश्व ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में, याद रखेंगे। आइए बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, यूपीआई ने दिसंबर 2022 में रिकॉर्ड कितने अरब लेन देन को प्रोसेस किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 7.82 अरब, 7.82 अरब लेन देन। जी हाँ, यूपीआई ने दिसंबर 2022 में अभी तक के सबसे अधिक 7.82 अरब लेन देन को प्रोसेस किया है। यह एक विश्व रिकॉर्ड है। और इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि यूपीआई, जिसका फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जिसने अपने विश्व में पैर पसारना शुरू कर दिया है। यह हम भारतीयों के लिए काफ़ी गौरवान्वित करने वाली बात है, क्योंकि यूपीआई भारतीय सिस्टम है, यानी कि स्वदेशी सिस्टम है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे आठवें प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न है, भारत में कब तक अंडर वाटर मेट्रो सेवा चालू हो जाएगी? भारत में कब तक अंडर वाटर मेट्रो सेवा चालू हो जाएगी? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दिसंबर 2023। जी हाँ, दिसंबर 2023 से भारत में अंडर वाटर मेट्रो सेवा चालू हो जाएगी। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। नौवां प्रश्न है, इंडियन ओवरसीज बैंक के सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया गया है? इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अजय कुमार श्रीवास्तव। जी हाँ दोस्तों, अजय कुमार श्रीवास्तव को इंडियन ओवरसीज बैंक का सीईओ और एमडी बनाया गया है। आइए बढ़ते हैं दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। दसवां प्रश्न है, भारत ने किस देश के साथ परमाणु संपत्ति और जेल कैदियों की सूची का आदान प्रदान किया है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पाकिस्तान। जी हाँ दोस्तों, भारत प्रत्येक वर्ष पाकिस्तान के साथ परमाणु संपत्तियों और जेल कैदियों की सूची का आदान प्रदान करता है। ठीक है, तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह करंट अफेयर्स का वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। इसके अलावा आप हमारे फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं। फेसबुक पेज में भी यही नाम है, स्टडी विथ Rajnish, और इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का फ़ायदा यह होगा कि आपको करंट अफेयर्स के पीडीएफ वहाँ मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें।